दोस्तों, हाल ही में ही पीएम मोदी रशिया की यात्रा पर गए हुए हैं। रशिया की यात्रा के तुरंत बाद ही पीएम मोदी ऑस्ट्रिया की यात्रा पर जाने वाले हैं। ऑस्ट्रिया की यात्रा के दौरान बड़ी बड़ी डिफेंस डील साइन होने की उम्मीद की जा रही है। इस समय सबसे ज़्यादा इस बात के चांसेस हैं कि पीएम मोदी की ऑस्ट्रिया यात्रा के दौरान भारत और ऑस्ट्रिया के बीच Schiebel S hundred की डील को साइन किया जा सकता है। जो ये Schiebel S हंड्रेड है, ये एक हेलीकॉप्टर जैसा दिखाई देने वाला ड्रोन है। ऑस्ट्रिया ने इस ड्रोन को स्पेशली नौसेना के लिए बनाकर तैयार किया है, लेकिन हाल ही में ही ऑस्ट्रिया ने इस ड्रोन का एक अपडेटेड वर्जन भी बनाकर तैयार कर लिया है। इस समय ऑस्ट्रिया के इस एस हंड्रेड ड्रोन का इस्तेमाल अमेरिका और चाइना जैसे देश भी कर रहे हैं। इस ड्रोन की सबसे खास बात यह है कि इस ड्रोन की मदद से हम दुश्मन देश की जासूसी भी कर सकते हैं। साथ में इस ड्रोन की मदद से हम दुश्मन देश के ऊपर मिसाइलों की भी बारिश कर सकते हैं। एस वन हंड्रेड ड्रोन के अंदर दो हार्ड पॉइंट लगे हुए हैं, जिनकी मदद से दुश्मन देश के ऊपर मिसाइलों को दागा जा सकता है। इस ड्रोन की कुछ खासियतों की बात की जाए तो इस ड्रोन की लंबाई 10.2 फीट है और इस ड्रोन की चौड़ाई 4.1 फीट है और इस ड्रोन की ऊंचाई 3.8 फीट है। इस ड्रोन का मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट 200 किलोग्राम है। इस ड्रोन के अंदर सत्तावन लीटर तक फ्यूल को लगाया जा सकता है। इस ड्रोन के अंदर एक ही इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जो इस ड्रोन को 55 हॉर्स पावर जनरेट कर कर देता है। इस ड्रोन की टॉप स्पीड 220 किलोमीटर प्रति घंटा है। वहीं पर इस ड्रोन की क्रूज स्पीड यानी कि ये ड्रोन कितनी रफ्तार से हवा में अपनी पोजीशन को बदल सकता है, तो ये ड्रोन 190 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से अपनी पोजीशन को हवा में बदल सकता है। रेंज इस ड्रोन की 180 किलोमीटर है और इस ड्रोन का एंड्योरेंस टाइम यानी कि इस ड्रोन की उड़ान भरने की क्षमता 6 घंटों की है। इस ड्रोन को 18,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ाया जा सकता है। इस समय इस ड्रोन का इस्तेमाल China, America, Russia, Myanmar, Pakistan, Thailand और ब्रिटेन जैसे देश कर रहे हैं। लेकिन ऑस्ट्रिया ने जो ये एस वन हंड्रेड का लेटेस्ट वर्जन बनाया है, इस ड्रोन का इस्तेमाल इस समय केवल पांच ही देश कर रहे हैं, जिसमें America, UAE, Austria, Germany, China जैसे देश इस लेटेस्ट वर्जन के ड्रोन का इस्तेमाल कर रहे हैं। और अब भारत छठा वो देश बनने जा रहा है जो एस वन हंड्रेड ड्रोन का इस्तेमाल करेगा। और उम्मीद इस बात की की जा रही है कि पीएम मोदी की इस यात्रा के दौरान एस वन हंड्रेड ड्रोन की डील को साइन कर लिया जाएगा। साथ में इस बात की भी बहुत ही ज्यादा संभावना है कि भारत इस ड्रोन को भारत के अंदर ही बनाने को लेकर भी ऑस्ट्रिया के साथ बातचीत कर सकता है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको ऑस्ट्रिया से इस एस वन हंड्रेड ड्रोन को खरीदना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.